नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। अपना सक्षम पॉइंट यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है। RPSC फर्स्ट ग्रेड इतिहास विषय के क्लासेज में आज 7वीं क्लास, जिसमें प्राचीन भारत का टॉपिक चल रहे थे। प्राचीन भारत का आज अंतिम क्लास होगी दक्षिणी और दक्कन के राजवंश, जिनमें सातवाहन, संगम युग, चालुक्य, पल्लव और चोल और राष्ट्रकूटों के बारे में जो अध्ययन करने वाले हैं। तो करते हैं आज की इस क्लास को शुरू। आज का जो पहला प्रश्न है वो है कि पुलकेशिन प्रथम ने कौन सी उपाधि धारण नहीं की। तो पुलकेशिन प्रथम ने बहुत सारी उपाधियां धारण की थी, तो इनमें से कौन सी उपाधियां जो पुलकेशिन प्रथम की नहीं है? तो श्री पृथ्वी वल्लभ, रणविक्रम और सत्याश्रय, ये तीनों है जो पुलकेशिन प्रथम की उपाधि है। परमेश्वर है जो ये पुलकेशिन की उपाधि नहीं है। तो 4 नंबर ऑप्शन है जो इसका राइट आंसर होगा। पुलकेशिन प्रथम को चालुक्य वंश का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। इसने महाराज की उपाधि धारण की तथा अश्वमेध यज्ञ का अनुष्ठान कर अपनी प्रभुसत्ता घोषित की। पुलकेशिन प्रथम ने वातापी में सुदृढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया तथा इसे अपनी राजधानी बनाया। इसने सत्याश्रय, पृथ्वी वल्लभ तथा रणविक्रम जैसी उपाधियां धारण की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कलचुरी नरेश बुद्धराज को किसने पराजित किया? तो कलचुरी के जो शासक थे बुद्धराज, इनको पराजित किन्होंने किया था? तो इनको पराजित किया था मंगलेश ने। 2 नंबर ऑप्शन है जो इसका राइट आंसर होगा। वेलूर दान पत्र तथा महाकूट अभिलेख में वर्णित है कि मंगलेश ने सर्वप्रथम गुजरात, खानदेश तथा मालवा के कलचुरी शासक बुद्धराज को पराजित किया था। इसके पश्चात कोंकण प्रदेश के गवर्नर स्वामी राज को पराजित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से किस शासक ने पर्शिया के शासक खुसरो द्वितीय के दरबार में अपना एक दूत मंडल भेजा था? तो कौन से शासक ने पर्शिया के शासक खुसरो द्वितीय के दरबार में अपना एक दूत मंडल भेजा? तो वह दूत मंडल भेजने वाले शासक थे पुलकेशिन द्वितीय। 1 नंबर ऑप्शन है जो इसका राइट आंसर होगा। अरब लेखक ताबरी के अनुसार पुलकेशिन द्वितीय ने 625 ईस्वी में अपना एक दूत मंडल फारस के शासक खुसरो द्वितीय के दरबार में भेजा था। बदले में खुसरो द्वितीय ने भी अपना दूत मंडल पुलकेशिन द्वितीय के दरबार में भेजा था, जिसका अंकन अजंता गुहा संख्या 1 के भित्ति चित्र में फारस के दूत मंडल को पुलकेशिन द्वितीय के सम्मुख अपना परिचय पत्र प्रस्तुत करते हुए तथा स्वागत करते हुए दिखाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कवि कालिदास के नाम का उल्लेख हमें किस अभिलेख में मिलता है? तो जो कवि थे कालिदास, उनका जो उल्लेख मिलता है वो कौन से अभिलेख में मिलता है? तो उनका उल्लेख मिलता है ऐहोल अभिलेख में। 3 नंबर ऑप्शन है जो इसका राइट आंसर होगा। कालिदास का उल्लेख करने वाला ऐहोल अभिलेख प्रथम अभिलेखीय साक्ष्य है। इस अभिलेख की रचना रवि कीर्ति के द्वारा की गई थी तथा इस अभिलेख के 37वें पद्य में रवि कीर्ति की तुलना कालिदास तथा भारवी से की गई है। यह अभिलेख भगवान जिनेंद्र की स्तुति से प्रारंभ होता है। इस अभिलेख में महाभारत युद्ध की घटना से कालगणना का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुलकेशिन द्वितीय के समकालीन पल्लव वंश का शासक कौन था जो उसका चीर प्रतिद्वंदी था? तो पुलकेशिन द्वितीय के समकालीन पल्लव वंश का शासक कौन था? तो पल्लव वंश का शासक था नरसिंहवर्मन द्वितीय। 3 नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर है। पुलकेशिन द्वितीय के समय नरसिंहवर्मन द्वितीय था। नरसिंहवर्मन ने पुलकेशिन द्वितीय को क्रमशः प्रियमल, मणिमंगल तथा सूरमाल के युद्धों में पराजित किया था तथा पुलकेशिन द्वितीय युद्ध में लड़ता हुआ मारा गया। इसके पश्चात नरसिंहवर्मन प्रथम ने वातापी कोंड की उपाधि धारण की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पल्लव वंश का अंतिम शासक कौन था? तो पल्लव वंश का अंतिम शासक पूछा है तो पल्लव वंश का जो अंतिम शासक था वह था अपराजित। 4 नंबर ऑप्शन है जो इसका राइट आंसर है। 1897 ईस्वी में चोल नरेश आदित्य प्रथम ने पल्लव शासक अपराजित की हत्या कर तोंड मंडलम पर अधिकार कर लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चोल शासक परांतक प्रथम के संबंध में निम्नलिखित में से असत्य कथन कौन सा है? तो जो चोल शासक थे परांतक प्रथम, इनसे संबंधित यहाँ पर 4 कथन दे रखे हैं, तो इनमें से हमें बताना है कि असत्य कथन कौन सा है। सबसे पहला है कि इसके उत्तर मेरूर शिलालेख से स्थानीय स्वशासन की जानकारी मिलती है, तो यह बात सत्य है। दूसरा है कि इसने हेमगर्भ तथा तुल्लाभार नामक यज्ञों का संपादन किया था, यह भी सत्य है। तीसरा है कि परांतक प्रथम ने राष्ट्रकूट शासक कृष्ण तृतीय को तकोलम के युद्ध में पराजित किया था, तो ये बात है जो गलत है, क्योंकि राष्ट्रकूट शासक कृष्ण तृतीय से तकोलम के युद्ध में पराजित हुआ था, ना कि पराजित किया था। तो परांतक प्रथम पराजित हुआ था, ना कि कृष्ण तृतीय। तो 3 नंबर ऑप्शन गलत है। चौथा, इसने मधुरे कोंड की उपाधि धारण की थी, तो ये सत्य है। तो इसमें असत्य कथन पूछा है, असत्य कथन 3 नंबर ऑप्शन है जो इसका राइट आंसर होगा। यह राष्ट्रकूट शासक कृष्ण तृतीय से तकोलम के युद्ध में पराजित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा असुमेलित है, तो इसमें से बताना है कि कौन सा है जो असुमेलित है। सबसे पहला है कि तोटवार्यम यह उद्यान समिति, यह सत्य है। दूसरा पौनवार्यम जो स्वर्ण समिति के थे, यह भी सत्य है। तीसरा है जो समोतवार्यम जो वार्षिक समिति से संबंधित है, यह भी सत्य है। चौथा है कि एरीवार्यम जो विदेशियों की देखरेख, तो एरीवार्यम जो विदेशियों की देखरेख नहीं बल्कि तालाब समिति से संबंधित है, तालाब समिति। तो 4 नंबर है जो इसका गलत होगा, तो इसमें असुमेलित पूछा है, 4 नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। एरीवोरियम समिति का संबंध तालाब समिति से है। उदासीन वोरियम का संबंध विदेशियों की देखरेख से है, तो विदेशियों की देखरेख का जो संबंध है वो है उदासीन वोरियम से। एरीवोरियम समिति का संबंध तालाब समिति से है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस चालुक्य शासक को तीन समुद्रों के बीच की भूमि का सम्राट कहा गया? तो कौन से चालुक्य शासक है जिसको तीन समुद्रों के बीच की भूमि का सम्राट कहा गया? तो वह चालुक्य शासक है विक्रमादित्य प्रथम। 2 नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। पुलकेशिन द्वितीय के पश्चात विक्रमादित्य प्रथम शासक बना। इसने चोल, चेर तथा पांड्यों को हराया, जिससे इसने इन्हें तीन समुद्रों का स्वामी कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा असुमेलित है? तो यहाँ पर 4 ऑप्शन दे रखे हैं, इसमें से बताना है कि कौन सा असुमेलित है। ऐरावतेश्वर मंदिर का निर्माण राजराज द्वितीय चोल के द्वारा करवाया गया, तो यह बात सत्य है। दूसरा है कि बेंकुट पेरुमल मंदिर, बेंकुट पेरुमल मंदिर का निर्माण नंदीवर्मन द्वितीय के द्वारा करवाया गया, यह भी सत्य है। तीसरा है कि गंगेकोंड चोलपुरम मंदिर जो राजेंद्र प्रथम के द्वारा निर्मित है, यह भी सत्य है। चौथा है महाबलीपुरम का तटीय सौर मंदिर जो पल्लव नरसिंहवर्मन प्रथम के द्वारा निर्मित है, तो यह बात है जो गलत है। यह न नरसिंहवर्मन प्रथम नहीं बल्कि नरसिंहवर्मन द्वितीय के द्वारा निर्मित है। तो यहाँ पर नरसिंहवर्मन प्रथम है, इसलिए यह जो गलत हो जाएगा। तो असुमेलित ही पूछा है, 4 नंबर ऑप्शन है जो इसका राइट आंसर होगा। महाबलीपुरम के तटीय सौर मंदिर का निर्माण पल्लव शासक नरसिंहवर्मन द्वितीय ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऐहोल को मंदिरों का नगर कहा जाता है, निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर ऐहोल में नहीं है? तो ऐहोल को जो मंदिरों का नगर कहा जाता है क्योंकि वहां पर बहुत सारे मंदिर हैं, तो इनमें से कौन सा मंदिर है जो ऐहोल में नहीं है? पहला है कि मेगुती का जैन मंदिर, ये ऐहोल में है, ये सत्य है। दूसरा लाडखा का सूर्य मंदिर, ये भी ऐहोल में है। और दुर्गा माँ का मंदिर, ये भी ऐहोल में है। त्रिलोकेश्वर मंदिर, त्रिलोकेश्वर जो मंदिर है ये ऐहोल के अंदर नहीं है। तो 3 नंबर है जो इसका गलत हो जाएगा। तो इसमें असत्य पूछा है, 3 नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर है, जो ये मंदिर ऐहोल में नहीं है। ऐहोल को मंदिरों का नगर कहा जाता है। यहाँ 70 मंदिर मिले हैं। यहाँ के प्रसिद्ध मंदिरों में मेगुती का जैन मंदिर, लाडखा का सूर्य मंदिर तथा दुर्गा मंदिर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुर्जर जाति का सर्वप्रथम उल्लेख किस अभिलेख में मिलता है? तो जो गुर्जर जाति का सर्वप्रथम हमें उल्लेख मिलता है यह हमें मिलता है ऐहोल अभिलेख में। 1 नंबर ऑप्शन है जो इसका राइट आंसर होगा। ऐहोल अभिलेख जो चालुक्य वंशी शासक पुलकेशिन द्वितीय के मंत्री तथा जैन धर्म के अनुयायी रवि कीर्ति के द्वारा संस्कृत में लिखा गया था। इस लेख से पता चलता है कि पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन की गज सेना को पराजित किया था। हर्षवर्धन की गज सेना का प्रधान स्कंद था। ऐहोल में रवि कीर्ति के द्वारा 634 ईस्वी में मेगुती जैन मंदिर का निर्माण भी करवाया गया था। इसी अभिलेख में यह अपनी तुलना कालिदास और भारवी के साथ करता है। ऐहोल वर्तमान में कर्नाटक में स्थित है, जिसे मंदिरों का नगर भी कहा जाता है। यहाँ का सबसे प्रमुख मंदिर है जो लाडखा का सूर्य मंदिर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि त्रिलोकेश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो जो त्रिलोकेश्वर मंदिर है इसका निर्माण करवाया था त्रिलोक्य महादेवी के द्वारा। 3 नंबर ऑप्शन है जो इसका राइट आंसर होगा।
चालुक्य शासनकाल में महिलाओं को उच्च पदों पर नियुक्त किया जाता था। विक्रमादित्य द्वितीय की दो पत्नियां लोक महादेवी और त्रिलोक्य महादेवी कलचुरी वंश की कन्याएं थी, जिन्होंने चालुक्य प्रशासन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। लोक महादेवी ने विरूपाक्ष मंदिर तथा त्रिलोक्य महादेवी ने त्रिलोकेश्वर नाम से विशाल पाषाण मंदिर बनवाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विल्हण को ख्याति प्राप्त रचना विक्रमांक देवचरित लिखने की प्रेरणा किससे मिली? तो विल्हण को जो ख्याति प्राप्त विल्हण की जो रचना है विक्रमांक देवचरित, ये जो लिखने की जो प्रेरणा मिली थी यह मिली थी कल्हण से। एक नंबर ऑप्शन है जो इसका राइट आंसर होगा। कश्मीर निवासी विल्हण कल्याणी के चालुक्य वंशी शासक विक्रमादित्य षष्ठम के दरबारी थे। मिताक्षरा के रचयिता विज्ञानेश्वर भी विक्रमादित्य षष्ठम के दरबारी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोपम का युद्ध जो 1052 ईस्वी में हुआ किन के मध्य हुआ था? तो जो कोपम का युद्ध है यह चोल और चालुक्यों के मध्य हुआ था। एक नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर है। कोपम का युद्ध 1052 में चालुक्य वंश के शासक सोमेश्वर प्रथम तथा चोल वंश के शासक राजा धीराज प्रथम के मध्य हुआ था, जिसमें राजा धीराज युद्ध भूमि में मारा गया था। 1062 ईस्वी में कुंडल संगम के युद्ध में सोमेश्वर प्रथम दोबारा पराजित हुआ, जिसके कारण सोमेश्वर प्रथम ने पराजित होने पर तुंगभद्रा नदी में डूबकर आत्महत्या कर ली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एलोरा के दशावतार मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो एलोरा का जो दशावतार मंदिर है इसका निर्माण करवाया था दंती दुर्ग के द्वारा। 2 नंबर ऑप्शन इसका राइट है। एलोरा में दशावतार मंदिर का निर्माण दंती दुर्ग ने करवाया था। एलोरा में कैलाश मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट वंश के शासक कृष्ण प्रथम ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुम्बतुंग किसकी उपाधि है? तो जो सुम्बतुंग उपाधि है यह उपाधि है कृष्ण प्रथम की। एक नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। कृष्ण प्रथम को छत प्रजाबाद कृत्य प्रजापाल कहा गया। कृष्ण प्रथम की उपाधि सुबतुंग थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उस प्रथम राष्ट्रकूट शासक का नाम बताएं जिसने त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया था। तो त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लेने वाला प्रथम राष्ट्रकूट शासक कौन था? तो वह था ध्रुव। एक नंबर ऑप्शन इसका राइट है। ध्रुव प्रथम पहला राष्ट्रकूट शासक था जिसने उत्तर भारत में प्रतिहारों तथा पालों के आक्रमण कर त्रिकोणीय संघर्ष में हिस्सा लिया। इस अभियान की सफलता पर ध्रुव ने अपने राज चिन्ह पर गंगा तथा यमुना के प्रतीक के रूप में अंकित करवाया। ध्रुव को धारावर्ष भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा लेख राष्ट्रकूट वंशी अमोघवर्ष प्रथम का है जिसकी तिथि 871 ईस्वी है? तो इसमें से कौन सा लेख है जो राष्ट्रकूट वंशी अमोघवर्ष प्रथम का है जिस पर तिथि है जो 871 ईस्वी अंकित है? तो यह जो है संजन का लेख। एक नंबर ऑप्शन इसका राइट होगा। अमोघवर्ष जैन मत का पोषक था। संजन लेख में उसे चंद्रगुप्त द्वितीय से भी महान बताया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अमोघवर्ष के दरबार में कौन सा लेखक नहीं था? तो अमोघवर्ष के दरबार में कौन सा लेखक नहीं था? तो वह थे अजीत सेन नहीं थे। जिनसेन, महावीराचार्य और शकटायन, ये तीनों है जो अमोघवर्ष के दरबारी लेखक थे, लेकिन अजीत सेन है जो ये अमोघवर्ष के दरबारी लेखक नहीं थे। अमोघवर्ष की राज्यसभा में आदि पुराण के लेखक जिनसेन, गणित सार संग्रह के लेखक महावीर आचार्य तथा अमोघवर्ती के लेखक शकटायन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस चोल शासक ने मालदीव पर विजय प्राप्त की थी? तो मालदीव पर विजय प्राप्त करने वाले चोल शासक कौन से थे? तो वह थे राजराज प्रथम। राजराज प्रथम ने अपनी विजयों का समापन मालदीव की विजयों से किया। राजराज की शक्तिशाली नौसेना ने 12,000 द्वीपों वाले मालदीव द्वीप समूह अपने पुराणों में शांति मध्य कहा गया है, जो को विजित कर उसे चोल साम्राज्य में मिला लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गंगईकोंड चोलपुरम का वृद्धेश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो गंगईकोंड चोलपुरम का जो वृद्धेश्वर मंदिर है इसका जो निर्माण करवाया था, यह निर्माण करवाया गया था राजेंद्र चोल के द्वारा। 3 नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर है। गंगईकोंड चोलपुरम मंदिर का निर्माण राजेंद्र प्रथम चोल ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1077 में किस चोल सम्राट ने 72 व्यापारियों का एक दल चीन भेजा था? तो कौन से वो चोल सम्राट थे जिन्होंने 72 व्यापारियों का दल 1077 ईस्वी में चीन भेजा था? तो वह चोल सम्राट है कुलोतंग प्रथम। 1 नंबर ऑप्शन इसका राइट होगा। कुलोतंग प्रथम ने 1077 ईस्वी में 72 व्यापारियों का एक दूत मंडल चीन भेजा था। इस दूत मंडल ने कैप्टन के बौद्ध विहार में 6 लाख स्वर्ण मुद्राएं दान दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोरंगनाथ मंदिर का निर्माण चोल शासक परांतक प्रथम ने कहाँ करवाया था? तो इस मंदिर का जो निर्माण हुआ था यह हुआ था श्रीनिवास वल्लूर में। श्रीनिवास वल्लूर, 4 नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर है। कोरंगनाथ मंदिर श्रीनिवास वल्लूर में, राजराजेश्वर तंजौर में, एरातेश्वर मंदिर दारासुरम में, पापनाथ मंदिर पटदकल में और श्रीनिवास वल्लूर में कोरंगनाथ मंदिर का निर्माण परांतक प्रथम ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सार्वभौम गुप्त वंश के बाद किस वंश ने गरुड़ को अपना राजचिन्ह बनाया था? तो सार्वभौम गुप्त वंश के बाद जो गरुड़ को अपना राजचिन्ह बनाने वाला जो राजवंश था वह था राष्ट्रकूट। 1 नंबर ऑप्शन इसका राइट होगा। राष्ट्रकूटों ने राजचिन्ह गरुड़ को बनाया था। नेक्स्ट 26 नंबर क्वेश्चन है कि प्रतिहार एवं पाल शासकों पर अपने विजय की खुशी में ध्रुव ने गंगा व यमुना के किन कुल चिन्हों को सम्मिलित किया था? तो कौन से चिन्हों को सम्मिलित किया था? तो वह क्या था? राष्ट्रकूट कुल चिन्ह। 1 number option.
ध्रुव ने अवंती नरेश वत्सराज, पाल नरेश धर्मपाल पर आक्रमण कर उन्हें परास्त किया। बड़ौदा अभिलेख से यह स्पष्ट होता है कि इस विजय के उपलक्ष्य में राष्ट्रकूट शासक ध्रुव ने राष्ट्रकूट कुल चिन्ह एम्बलम में गंगा व यमुना के चिन्हों को सम्मिलित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पल्लव वंश की राजधानी कौन सी थी? तो पल्लव वंश की जो राजधानी थी वह थी कांची। तो पल्लव वंश की राजधानी कांची, कांची है जो 4 नंबर ऑप्शन में है, तो 4 नंबर ऑप्शन इसका राइट होगा। कांची जो वर्तमान में तमिलनाडु में है। समुद्रगुप्त ने जहां यहाँ पर आक्रमण किया था उस समय यहाँ का शासक विष्णुगुप्त था। कंदम शासक मयूर शर्मा ने यहाँ पर शिक्षा प्राप्त की थी। चोल वंश की राजधानी तंजोर थी। चालुक्य वंश की राजधानी वातापी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चोल वंश के किस शासक ने श्रीलंका के शासक महेंद्र पंचम को बंदी बनाकर चोल राज्य भेज दिया था? तो चोल वंश का कौन सा शासक था जिसने श्रीलंका के शासक महेंद्र पंचम को बंदी बनाकर चोल राज्य भेजा था? तो वह थे राजेंद्र प्रथम। 2 number option. Rajendra प्रथम ने श्रीलंका के उत्तरी भाग पर अधिकार कर लिया, लेकिन संपूर्ण श्रीलंका पर अधिकार नहीं कर पाया। राजेंद्र प्रथम ने श्रीलंका पर पूर्ण रूप से अधिकार किया तथा वहां के शासक महेंद्र पंचम को बंदी बनाकर चोल राज्य भेज दिया था। कुलोतंग प्रथम के समय श्रीलंका के शासक विजयबाहु ने अपनी स्वतंत्रता की घोषणा कर दी और कुलोतंग ने अपनी पुत्री का विवाह वहां के राजकुमार से संपन्न किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंह विष्णु जो पल्लव वंश से थे से संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो सिंह विष्णु से संबंधित यहाँ पर कुछ कथन दे रखे हैं, तो इनमें से हमें बताना है कि कौन कौन से कथन सत्य है। पहला कि सिंह विष्णु ने अवन्य सिंह जो पृथ्वी का सिंह नाम की उपाधि धारण की थी, तो सिंह विष्णु ने अवन्य सिंह उपाधि धारण की, यह बात सत्य है। सिंह विष्णु विष्णु का उपासक था, यह भी सत्य है। सिंह विष्णु के काल में मामलपुरम महाबलीपुरम में वराह मंदिर का निर्माण हुआ, यह भी सत्य है। सिंह विष्णु के दरबार में किरातार्जुनीयम नामक महाकाव्य के रचयिता महाकवि भारवी रहते थे, तो यह बात भी सत्य है। तो 1, 2, 3 और 4 चारों ऑप्शन है जो इसके राइट आंसर होंगे। तो उपयुक्त सभी 4 नंबर ऑप्शन इसका राइट है। सिंह विष्णु पल्लव वंश का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। इसने पांड्य, चेर तथा चोल क्षेत्र को पराजित कर अवनी सिंह तथा पोतरायण की उपाधि धारण की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस पुस्तक में बौद्ध एवं कापालिकों का उपहास किया गया तथा इसी पुस्तक में उस समय की पुलिस एवं न्याय प्रशासन में व्याप्त भ्रष्टाचार पर प्रकाश पड़ता है? तो कौन सी पुस्तक है? तो वह पुस्तक है मतविलास प्रहसन। 1 नंबर ऑप्शन है इसका राइट आंसर है। मतविलास प्रहसन में कापालिक तथा बौद्धों पर व्यंग्य शैली में कटाक्ष किया गया है। महेंद्र वर्मन ने मतविलास, विचित्र चित्र तथा गुणभर जैसी उपाधियां धारण की थी। कुंड मिमाल्य इसका संगीत ग्रंथ है। महेंद्र वर्मन ने चट्टानों को काटकर मंदिर बनाने की नवीन शैली की शुरुआत की थी, जिसमें एकाश्म मंदिर बनाए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अवंती सुंदरी दस कुमार चरित के रचयिता दंडिन किसके दरबार को सुशोभित करते थे? तो जो अवंती सुंदरी और दस कुमार चरित के रचयिता जो कवि दंडिन थे, यह किसके दरबारी कवि थे? तो यह थे नरसिंह वर्मन द्वितीय के दरबारी। 2 नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर है। घटिका दक्षिणी भारत में संस्कृत महाविद्यालय का नाम है जिसे नरसिंह वर्मन द्वितीय ने विकसित किया था। इस कारण नरसिंह वर्मन द्वितीय को घटिकाओं का पुनर्स्थापक कहा जाता है। नरसिंह वर्मन द्वितीय ने राज सिंह की उपाधि धारण की। इसने कांची में कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण भी करवाया था। नेक्स्ट 32 नंबर क्वेश्चन है कि महाबलीपुरम के सौर मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो महाबलीपुरम के जो सौर मंदिर का निर्माण करवाया था यह करवाया था नरसिंह वर्मन द्वितीय ने। 3 नंबर ऑप्शन इसका राइट होगा। महाबलीपुरम के सौर मंदिर का निर्माण नरसिंह वर्मन द्वितीय ने राजसिंह शैली में करवाया था। यह त्रिमंदिर समूह है। कांचीपुरम के कैलाश मंदिर का निर्माण भी नरसिंह वर्मन द्वितीय के काल में शुरू हुआ था, जो परमेश्वर वर्मन के काल में पूर्ण हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चालुक्य वंश के किस शासक ने कंदम राज्य का पूर्ण विलय चालुक्य राज्य में किया था? तो चालुक्य वंश के कौन से शासक थे जिसने कदम वंश का पूर्ण विलय चालुक्य राज्य में किया? तो वह थे पुलकेशिन द्वितीय। 3 नंबर ऑप्शन इसका राइट है। पुलकेशिन द्वितीय ने जब कंदम राज्य पर अपना पहला अभियान किया, उसमें यहाँ का शासक कीर्तिवर्मा था। पुलकेशिन द्वितीय ने राजधानी वैजयंती वनवासी पर अधिकार कर लिया तथा कदम क्षेत्र का पूर्ण विलय चालुक्य राज्य में कर लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस वंश के प्रशासन में महिलाओं की भागीदारी सर्वाधिक थी? तो महिलाओं की भागीदारी सर्वाधिक कौन से वंश में थी? तो वह थी चालुक्यों में। 1 नंबर ऑप्शन है जो इसका राइट आंसर होगा। चालुक्य वंश की रानियां विदुषी, दानशील तथा प्रशासक होती थी। प्रमुख चालुक्य वंशी रानियां जिनमें विजय भट्टारिका, महादेवी, चंदन कंबई, मल्यवती और लक्ष्मी देवी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस शासक ने तुला पुरुष दान संपन्न किया था? तो तुला पुरुष दान किसने संपन्न किया था? तो यह किया था दंती दुर्ग ने। 4 नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर है। दंती दुर्ग को राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक माना जाता है, जिसने मान्य खेत को अपनी राजधानी बनाया था। इसने हिरण्यगर्भ दान तथा तुला पुरुष दान का आयोजन किया था। एलोरा में दशावतार मंदिर का भी निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रकूटों के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य गलत है? तो राष्ट्रकूटों से संबंधित यहाँ पर 4 कथन दे रखे हैं, इनमें से हमें बताना है कि कौन सा असत्य है। पहला है कि इंद्र तृतीय ने प्रतिहार राजा महिपाल प्रथम को पराजित किया था, यह सत्य है। दूसरा है कि कृष्ण तृतीय ने तकोलम के युद्ध में चोलों को पराजित किया था, यह भी सत्य है। तीसरे नंबर पर है कि एलोरा में कृष्ण द्वितीय के आदेश से कैलाश मंदिर काट कर बनाया गया था। तो जो कैलाश मंदिर यह बनवाया था यह कृष्ण द्वितीय के आदेश पर नहीं बल्कि कृष्ण प्रथम के आदेश पर बनवाया गया था। तो यह जो 3 नंबर गलत है। चौथा है कि कविराज मार्ग का लेखक नृपतुंग था, तो यह सत्य है। तो इसमें असत्य पूछा है, 3 नंबर ऑप्शन है जो इसका राइट आंसर होगा। एलोरा के कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने करवाया था। कांची के कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण पल्लव शासक नरसिंहवर्मन द्वितीय ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संगम काल में अरसर किन्हें कहा गया? तो संगम काल में अरसर जो कहते थे वो शासक वर्ग को कहा गया था। संगम साहित्य के अनुसार समाज 4 भागों में विभक्त था। 4 भाग कौन से? ब्राह्मण वर्ग, ब्राह्मण वर्ग को सुडम्मु कहा गया, शासक वर्ग को अरसर कहा गया, व्यापारी वर्ग को वेणिगर कहा गया और कृषक वर्ग को जो वेलाल कहा गया। संगम साहित्य में समाज को इन 4 भागों में बांटा गया था, सुडडुम, अरसर, वेणिगर और वेलार। ब्राह्मण वर्ग, शासक वर्ग, व्यापारी वर्ग और कृषक वर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित है? तो इसमें से सही सुमेलित कौन सा है वह बताना है। उरेयरु मसाले, उरेयरु जो मसालों के लिए यहाँ पर स्थानों के नाम दे रखे हैं और दूसरी तरफ उनकी प्रसिद्ध वस्तुएं दे रखी है। तो उरेरु जो मसालों के लिए नहीं बल्कि सूती वस्त्रों के लिए था। कोरकई, कोरकई जो मोतियों के लिए, वज्जी रेशम के लिए, कोरकई मोतियों के लिए यह सत्य है, वज्जी रेशम के लिए नहीं। कांची भी हाथी दांत, ये दोनों भी गलत है। तो इसमें सही कथन पूछा है तो इसमें सही कथन होगा कोरकई, कोरकई जो मोतियों के लिए प्रसिद्ध स्थल था। 2 नंबर ऑप्शन है जो इसका राइट आंसर होगा। उरई जो चोल राज्य में था, सूती वस्त्र का मुख्य केंद्र था। कोरकई पांड्य राज्य में था जो मोती प्राप्ति का महत्वपूर्ण स्थल था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पांड्य वंश के किस शासक ने समुद्री पूजा प्रारंभ करवाई थी? तो समुद्री पूजा प्रारंभ करने वाले पांड्य वंश के जो शासक थे वो थे नेडियोन। 3 नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेडियोन पहरूली नदी को अस्तित्व में लाया तथा समुद्र पूजा प्रारंभ करवाया। नेडुजेले ने तलयागम नाम युद्ध में विजय प्राप्त की थी। पलसालई मुदुकुमी ने अनेक यज्ञशालाएं बनवाई थी। नेक्स्ट 40 नंबर क्वेश्चन है कि संगम युग में मंत्री को किस नाम से जाना जाता था? तो संगम युग में मंत्री को जो अमेचार कहा जाता था, अमेचार मंत्री को कहा जाता था। 3 नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर है। अमेचार मंत्री, औरार गुप्तचर और दूतार जो दूत को कहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संगम युग में राजा जन सुनवाई करता था, उस स्थान को किस नाम से जाना जाता था? तो संगम युग में राजा जो जन सुनवाई करता था, जिस स्थान पर जन सुनवाई करता था उस स्थान को जो नालवई कहा जाता था। 2 नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर है।
नालवे या पोडियल ये इस स्थान पर राजा जन सुनवाई करता था। पेरुमल राजा का जन्म दिवस मनरम न्यायालय को कहा जाता था। और मुरचो राजा को जगाने हेतु जो ढोल बजाते थे उस ढोल को मुरचो कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चेर राजवंश का राजचिन्ह क्या था? तो चेरों का जो राजचिन्ह था वह था धनुष। 3 नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर है। चेर राजवंश का राजचिन्ह धनुष तथा राजधानी वांची और तोंडी थी। संगम साहित्य में सर्वाधिक उल्लेख चेर राजवंश का हुआ है। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य में क्या है? अन्य महत्वपूर्ण तथ्य में बता रखा है कि चोल राजवंश का प्रतीक चिन्ह बाघ था और पांड्य राजवंश का जो प्रतीक था वह था मछली। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस चोल शासक को सुंगमत वीर्त कहा गया? तो सुंगमत वीर्त किस चोल शासक को कहा गया था? तो यह कहा गया था कुलोतुंग प्रथम को। 4 नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर है। कुलोतुंग प्रथम ने बहुत सारे कर हटा दिए थे, इस कारण ताम्र लेखों में से सुंगमत वीर्त कहा गया। कुलोतुंग प्रथम ने संपूर्ण भूमि का मापन करवाया तथा नई कर प्रणाली लागू की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस चोल शासक ने गोविंदराज की मूर्तियों को तुड़वाकर समुद्र में फेंकवा दिया था? तो वह कौन से चोल शासक थे जिन्होंने गोविंदराज की मूर्तियों को तुड़वाकर समुद्र में फेंकवा दिया था? तो वह शासक थे कुलोतुंग द्वितीय। 2 नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर है। कुलोतुंग द्वितीय एक कट्टर शैव शासक था। इसने कई विष्णु मंदिरों को तुड़वाया। इसी क्रम में चिदम्बरम के मंदिर प्रांगण में स्थापित गोविंदराज की मूर्तियों को तुड़वाकर समुद्र में फेंकवा दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चोल काल के केंद्रीय प्रशासन में राजा के आदेशों को प्रेषित करने वाला अधिकारी क्या कहलाता है? तो चोल काल में केंद्रीय प्रशासन में राजा के आदेशों को प्रेषित करने वाला जो व्यक्ति था उसे कहा जाता था आनंती। 1 नंबर ऑप्शन है जो इसका राइट आंसर है। राजा के आदेशों को प्रेषित करने वाला अधिकारी, राजा के आदेशों को प्रेषित करने वाला अधिकारी जिसे आनंती कहा जाता था। इसके अलावा करुमी जो राजा के आज्ञा को पत्रों में लिखने वाला अधिकारी होता था। और वल्लभ जो राजमहल का सेवक होता था। कंकाणी जो लेखा विभाग की जांच के लिए नियुक्त अधिकारी होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस चोल शासक ने शैलेंद्र शासक श्रीमार विजयोतुंग वर्मन को नागपट्टनम में बौद्ध विहार निर्माण की अनुमति व आर्थिक सहयोग दिया था? तो वह कौन से चोल शासक थे? तो वह थे राजराज प्रथम। 1 नंबर ऑप्शन। राजराज प्रथम ने श्री विजय के शैलेंद्र शासक श्रीमार विजयोतुंग वर्मन को नागपट्टनम में एक चूड़ामणि बौद्ध विहार के निर्माण के लिए निर्माण की अनुमति दी थी। हालांकि राजराज प्रथम स्वयं शैव धर्म का अनुयायी था। इसने तंजौर में वृद्धेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चोल काल में राशि धान के रूप में संग्रह किए जाने वाले भूमि राजस्व को किससे मापते थे? तो भूमि राजस्व जो मापा जाता था वह मापा जाता था कलम से। 1 नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर है। अन्न की माप जिसको 3 मण आता था कलम कहते थे। चोलकालीन स्वर्ण सिक्का कलंजू कहलाता था। चोल साम्राज्य की प्रशासनिक इकाई कुर्रम थी और कंडम है जो लगान की एक प्रणाली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केरल विजय के उपलक्ष्य में राजराज प्रथम ने कौन सी उपाधि धारण की थी? तो केरल विजय के उपलक्ष्य में राजराज प्रथम ने जो उपाधि धारण की थी वह थी कांडलूर साले कलमरूत। तो कांडलूर साले कलमरूत जो उपाधि है यह राजराज प्रथम ने केरल विजय के उपलक्ष्य में धारण की थी। राजराज प्रथम ने चरों की नौसेना को कंडलूर के युद्ध में पराजित किया और कांडलूर साले कलमरूत की उपाधि धारण की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कांची के मुक्तेश्वर मंदिर तथा मतंगेश्वर मंदिर पल्लव वास्तुकला में किस शैली का उदाहरण है? तो यह जो नंदीवर्मन शैली के उदाहरण है। नंदीवर्मन शैली या अपराजिता शैली के मंदिर सामान्यतः छोटे हैं तथा इन मंदिरों का निर्माण नंदीवर्मन द्वितीय के द्वारा करवाया गया था, जो वैष्णव धर्म का अनुयायी था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारवी का किरातार्जुनीयम नामक ग्रंथ किस शासक के समय लिखा गया? तो भारवी का जो किरातार्जुनीयम नामक जो ग्रंथ है, यह जो ग्रंथ लिखा गया था यह लिखा गया था सिंह विष्णु के शासनकाल के समय। भारवी ने सिंह विष्णु के समय संस्कृत में किरातार्जुनीयम नाटक की रचना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस चैत्य गृह का निर्माण अधिकांशतः यवनों के दान से हुआ था? तो कौन सा चैत्य गृह है जिसका जो निर्माण है अधिकांशतः यवनों के दान से हुआ था? तो वह था कार्ले का चैत्य गृह। 4 नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर है। कार्ले की गुफा पूना में सर्वोत्तम सुरक्षित चैत्य है। वैजयंती के श्रेष्ठ भूतपाल ने वशिष्ठ पुत्र पुलवामी के समय इसका निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस सातवाहन शासक ने अमरावती स्तूप के संवर्धन का कार्य करवाया था? तो यह करवाया था वशिष्ठ पुत्र पुलवामी के द्वारा। अमरावती स्तूप का निर्माण 200 से 250 ईस्वी के मध्य 4 चरणों में हुआ था। इस स्तूप को धरणीकोट महाचैत्य भी कहा जाता है। अमरावती स्तूप की खोज 1797 ईस्वी में कर्नल मैकेंजी के द्वारा की गई थी तथा उत्खनन 1846 में इलियट के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुर्जर प्रतिहार शासक नागभट्ट द्वितीय को पराजित करने वाला राष्ट्रकूट शासक कौन था? तो जो नागभट्ट द्वितीय जो शासक थे, जो गुर्जर प्रतिहार शासक थे, इनको पराजित करने वाला जो राष्ट्रकूट शासक था वह था गोविंद तृतीय। 2 नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर है। संजन तथा राधनपुर लेख के अनुसार बुंदेलखंड के निकट लड़े गए युद्ध में गोविंद तृतीय ने नागभट्ट द्वितीय को पराजित किया था। इसके बाद चक्रायुध तथा धर्मपाल को भी पराजित किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस अभिलेख में पुलकेशिन द्वितीय को पूर्वी तथा पश्चिमी समुद्र का अधिपति कहा गया था? तो यह कहा गया था लोहंद्रा अभिलेख। 4 नंबर ऑप्शन जो इसका राइट आंसर है। पुलकेशिन द्वितीय को लोहंद्रा अभिलेख में परम भागवत कहा गया। नेरूर दान पत्र में पुलकेशिन द्वितीय को रामायण, महाभारत तथा मनुस्मृति का ज्ञाता बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस चोल शासक ने तुंगभद्रा के तट तथा करडिल ग्राम में विजय स्तंभ स्थापित करवाया था? तो वह कौन से चोल शासक थे जिन्होंने तुंगभद्रा के तट तथा करडिल ग्राम में विजय स्तंभ स्थापित करवाया था? तो वह जो चोल शासक थे वह थे वीर राजेंद्र। 2 नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर है। कुंडल संगम के युद्ध में वीर राजेंद्र ने चालुक्य शासक सोमेश्वर प्रथम को पराजित किया था। इसके पश्चात सोमेश्वर प्रथम ने तुंगभद्रा नदी में डूबकर आत्महत्या कर ली थी। इस विजय के उपलक्ष्य में वीर राजेंद्र ने तुंगभद्रा नदी के तट पर विजय स्तंभ बनवाया। एक अन्य अभियान में चालुक्य शासक को पराजित कर करडिल ग्राम में विजय स्तंभ बनवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस ताम्रपत्र से राजेंद्र प्रथम के गंगा घाटी अभियान का पता चलता है? तो कौन से ताम्रपत्र से राजेंद्र प्रथम के गंगा घाटी अभियान का पता चलता है? तो यह हमें पता चलता है तिरुवालगांडू अभिलेख। तो तिरुवालगांडू अभिलेख से जो राजेंद्र प्रथम के गंगा घाटी अभियान की जानकारी प्राप्त होती है। तिरुवालगांडू अभिलेख में राजेंद्र प्रथम के उत्तरी पूर्वी अभियान यानी गंगा घाटी अभियान का उल्लेख मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चोल काल में राजस्व विभाग को क्या कहा जाता था? तो चोल काल में जो राजस्व विभाग को वारिपोत नाम से जाना जाता था। वारिपोत है जो चोल काल में राजस्व विभाग का नाम था। चोल काल में राजस्व विभाग को वारिपोत कहा जाता था। वरीपतोग कणक राजस्व विभाग का रजिस्टर था। वेटी है जो चोल काल में बेकार को वेटी कहा जाता था। कंडमई चोल काल में भू राजस्व को कंडमई कहा जाता था, जो कृषि उत्पादन का 1/3 होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चोल वंश के किस शासक ने पांड्य राज्य को जीतकर अपने साम्राज्य में मिला लिया था? तो चोल वंश का कौन सा शासक था जिसने पांड्य राज्य को जीतकर अपने साम्राज्य में मिलाया था? तो वह था परांतक प्रथम। 4 नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर है। परांतक प्रथम ने 915 ईस्वी के वेलूर युद्ध में पांड्य शासक राजसिंह द्वितीय तथा श्रीलंका के शासक कश्यप पंचम की संयुक्त सेना को पराजित किया तथा इस विजय के उपलक्ष्य में इन्होंने मदुरई कोंड की उपाधि धारण की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नीति वाक्यामृत की रचना किसके द्वारा की गई? तो नीति वाक्यामृत की जो रचना है यह रचना हुई थी सोमदेव सूरी के द्वारा। सोमदेव सूरी ने नीति वाक्यामृत की रचना की थी, जो राजनीति विषय पर लिखी गई पुस्तक है। अन्य महत्वपूर्ण रचनाएं शब्दावतार की रचना गंगराज दुर्विनीत के द्वारा की गई थी। यशोधर चरित की वाड़ीराज के द्वारा की गई। मानवोल्लास की रचना यह सोमेश्वर तृतीय की रचना है। विक्रमार्कदेव चरित इसकी रचना विल्हण के द्वारा की गई थी। इसके अलावा मिताक्षरा इसकी जो रचना यह विज्ञानेश्वर के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पद्मगुप्त, धनंजय, धनिक, हलायुध, अमित गति जैसे विद्वान किसकी राजसभा को सुशोभित करते थे? तो ये सारे जो विद्वान लोग हैं ये वाक्यपति मुंज के दरबार में थे। तैलप द्वितीय ने मुंज पर 6 बार आक्रमण किया और हर बार हार का सामना करना पड़ा। 7वीं बार मुंज ने गोदावरी नदी पार कर तैलप पर आक्रमण किया, जबकि मुंज के मंत्री रुद्रादित्य ने गोदावरी पार न करने की सलाह दी थी। मुंज को हर हार का सामना करना पड़ा और उसे जेल में डाल दिया, जहां पर मुंज को तैलप की बहन मृणालवती से प्रेम हो गया। रुद्रादित्य आदि मंत्रियों ने मुंज को कारागार से भगाने की योजना बनाई थी। मुंज की योजना मृणालवती को बता दी गई, जिसने अपने भाई तैलप द्वितीय को बता दी। तैलप ने मुंज को मौत के घाट उतार दिया। यह जानकारी में मेरुतंग की प्रबंध चिंतामणि से प्राप्त होती है। तो यहाँ पर यह जो प्रेम कहानी है जो असफल हो गई थी। और इसके साथ ही हमारी जो आज की क्लास है ये यहीं पर समाप्त होती है। कल की क्लास में कल की जो क्लास रहेगी वह क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास रहेगी, क्योंकि कल की क्लास में हम संपूर्ण प्राचीन भारत का एक साथ एक ही वीडियो में संपूर्ण प्राचीन भारत को कवर करने वाले हैं, जिसमें लगभग 100 से अधिक क्वेश्चन होंगे। तो अब तक हमने जो 7 क्लासें की है ये सारी टॉपिक वाइज थी, लेकिन कल की क्लास है जो संपूर्ण प्राचीन भारत की होगी, जो फर्स्ट ग्रेड के सिलेबस के अकॉर्डिंग होगी। तो आप कल की क्लास अवश्य देखना, जो क्लास नंबर 8 है संपूर्ण प्राचीन भारत संपूर्ण पाठ्यक्रम। तो कल की क्लास में आप सभी जरूर ऐड होना। तब तक आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।